हेलो एवरीवन, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप भी सब ठीक होंगे। मार्च मार्च का महीना स्टार्ट हो चुका है और इस मार्च के महीने में हम बहुत से प्लांट कटिंग से बहुत इजीली लगा सकते हैं। तो चले आज इन पे ही बात करते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर पे मनी प्लांट। मनी प्लांट को इस महीने में कटिंग से और बहुत आसानी से लगा सकते हैं, पानी में भी और मिट्टी में भी। करना क्या है, मनी प्लांट में से पाँच से छः इंच की कटिंग लेनी है, उसे बस लगा देना है। उसके बाद बात करते हैं स्पाइडर प्लांट के बारे में। स्पाइडर प्लांट जो उसके साइड में से स्टिक में से जो बेबी प्लांट निकलते हैं उनको आसानी से निकाल लीजिए धीरे से और दूसरे गमले में मिट्टी में लगा दीजिए। और थर्ड नंबर पर बात करते हैं मॉस रोज़, मतलब सदाबहार। एक बार यदि इसको गार्डन में ऐड कर लिया तो सच बता रही हूँ, पूरी गर्मी भर भर के फ्लावरिंग करता है प्लांट। और छोटी से छोटी कटिंग, और इस कटिंग को हर एक गमले में लगा दीजिएगा। उसके बाद देखिए हर एक गमले में अच्छे से फूल आएँगे और भर भर के आएँगे। बात करते हैं टटर वाइन। टटर वाइन एक ऐसा प्लांट है जो हैंगिंग बास्केट में बहुत ही खूबसूरत लगता है, बहुत कम केयर में लग जाता है कटिंग से। वो हर एक उसकी छोटी से छोटी कटिंग लीजिए और उसके हर एक छोटे से गमले में लगा दीजिए। थोड़े दिन बाद वो अपनी पकड़ ले लेगा और वो हर एक हैंगिंग बास्केट में बहुत सुंदर। और अब बात करते हैं जेड प्लांट के बारे में। जेड प्लांट वैसे तो बहुत लक्की प्लांट है और इस प्लांट को इस टाइम कटिंग से बहुत आसानी से लगा सकते हैं। छोटी से छोटी कटिंग बहुत इजीली लग जाती है। बस हमें क्या करना है, इस प्लांट को लगाते टाइम बस सॉइल चेक करनी है, तभी उसके बाद पानी देना है, नहीं तो छोटी कटिंग होती है, जड़ बहुत छोटी होती है तो ज़्यादा पानी से इसकी जड़ें गल जाती हैं और पेड़ नहीं चलता। आगे चलते हैं डेविल्स बैकबोन प्लांट के बारे में। ये प्लांट भी बहुत कटिंग से बहुत अच्छे से लग जाता है। सिर्फ इसका भी पानी का ध्यान रखना है, क्योंकि इन प्लांट्स की क्या होती है, छोटी जड़ें होती हैं और पानी के कारण बहुत जल्दी प्लांट ख़त्म हो जाता है, तो इसलिए हर प्लांट को कम पानी देना होता है उनके अनुसार। और ये बहुत खूबसूरत इसकी दो वैरायटी मिल जाती है और ये कटिंग से बहुत आसानी से हर एक मिट्टी में लग जाता है। और अब बात करते हैं यूफोरिया मिली प्लांट के बारे में। ये प्लांट बहुत कम केयर चाहिए, मतलब इसको यदि पंद्रह दिन में पानी देंगे ना तो ये पेड़ कभी नहीं मरेगा। ये प्लांट ऐसा है, बट क्या होता है ना, इसकी जो छोटी कटिंग होती है उसको एक सॉइल मिक्स में लगाइए, जो मतलब एक तो वेल ड्रेन सॉइल में बहुत अच्छे से पकड़ ले लेगा और ये बहुत आसानी से लग जाता है। बस इसको पानी बहुत कम चाहिए होता है, पंद्रह दिन में एक बार भी पानी देंगे तो चलेगा। आगे बात करें चंपा प्लांट के बारे में। चंपा प्लांट सर्दियों में अच्छे से ग्रोथ नहीं करता है, सारी पत्ती अपनी नीचे घेर देता है, लेकिन गर्मी आती है जैसे ही अपनी अपनी रूट्स निकालना स्टार्ट कर देता है। और इसको कटिंग से लगाने के लिए कम से कम चार या पाँच इंच की कटिंग चाहिए और हमें इसे लगाते टाइम एक सेमी शेड में रखें। उसके बाद चार पाँच दिन बाद इसको फिर अपन नॉर्मल सॉइल में कैसी भी जगह पे रख सकते हैं। ये फिर आसानी से अपनी जड़ पकड़ लेता है और बहुत जल्दी ग्रो करना स्टार्ट कर देता है।
और ये है बास्केट प्लांट। बास्केट प्लांट दिखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं और जो इसकी साइड में जो स्टिक निकली हुई है और इसको कट करके इस प्लांट के भी अपन बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। और ये प्लांट है पर्पल हार्ट। पर्पल हार्ट छोटे बड़े गमले में कैसे भी लगाओगे हर तरह से लग जाता है। कटिंग से तो बहुत इजी लगता है और इसे पानी में भी लगा सकते हैं। और ये प्लांट है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट एक वास्तु टिप के लिए बहुत अच्छा प्लांट है। ये घर में सुख शांति वाला प्लांट है। इसको भी पत्ती से हम इसकी लीव्स काट कर बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं और ये बहुत आसानी से लगने वाला प्लांट है। और ये प्लांट कॉलियस का है। कॉलियस में बहुत सारी वैरायटी आती है और गार्डन में एक बार ऐड कर लिया तो ये प्लांट कहीं नहीं जाने वाला। सबसे बड़ी बात इसकी पत्तियाँ ही इसकी खूबसूरती है और इसकी पाँच से या छः इंच की कटिंग लेके कोई से गमले में भी लगा दीजिए। कोई वेल्डिंग सॉइल नहीं चाहिए इसको, कोई ना कोई खाद चाहिए, बस बहुत इजीली लग जाने वाला प्लांट है ये और कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है। तो यही जो प्लांट मैंने बताए हैं बहुत आसानी से मार्च के महीने में आसानी से लग जाते हैं और मैंने तो लगा ली है, आप भी ट्राई करिए और देखते रहिए मेरी आगे कोई अच्छी सी video.
हाँ वीडियो डालती हूँ ना मैं इस पे।
Thank you so much.